तो कबूतर एक गाउं में एक बहुत ही दुष्च शिकारी रहता था। वे अक्सर जंगल जाकर छोटे बड़े पक्षियों और जानवरों का शिकार करता। जंगल के सभी जानवर उससे बहुत ड़ते थे। जंगल में एक कबूतरों का जोड़ा था जो एक पेड़ पर संदर सा घोसला बना कर रहता था। एक दिन शिकारी ने मादा चिडिया को पकड़ लिया और पिंचरे में गैद कर दिया। शिकारी अब और शिकार करना चाता थ लेकिन अचानक तेज हवाय चलने लगी। अरे यह क्या मोसम तो बिगड रहा है। लगता है और शिकार करना बहुत मुश्किल होगा। मैं पेड़ के नीचे खुद को छिपा लेता हूँ। शिकारी को छुपने के लिए कोई और जगा नहीं मिली तो उसने खुद को एक प और शिकारी ने उसी पेड़ के नीचे रात बिदाने का सोचा। आज रात यहीं रुख जाता हूँ। शिकारी भगवान से प्रार्थना करने लगा क्यूंकि वह बरसात में भीग चुका था और उसके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था। शिकारी ठंड से काप रहा थ हे भगवान मेरी मदद करो मुझे बहुत ठंड लग रही है और भूक भी लग रही है। दूसरी तरफ नरकबूतर बहुत डरा हुआ था क्यूंकि मादा अभी तक वापिस नहीं आई थी। मादा कबूतर उसे सुन पा रही थी कि वह बहुत डरा हुआ है। इसलिए उसने नरकबूतर को बताया कि वह शिकारी के पिंजरे में फसी है और वही पेड के नीचे बैठी है। वह अपने पती से कहती है, हमें शिकारी की जान बचानी चाहिए क्यूंकि ये हमारे महमान है और महमान तो भगवान की तरह होते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है? उसने तो दुम्ह मारने के लिए पकड़ा है शिकारी की कोई गलती नहीं ये तो मेरे पिछले जन्मों की सजा है नरपक्षी बहुत ही भारी मन से शिकारी के पास पहुचा हमारे पेड के नीचे तुम्हारा स्वागत है शिकारी मैं तुम्हारे क्या सहायता कर सकता हूँ मुझे बताओ करीपा करके कुछ करो, मुझे ठंड से बचाओ, मुझे बहुत भूक भी लग रही है कबूतर शिकारी को कुछ सूखी लकणियां ला कर देता है, ताकि वह उन्हें जलाए और ठंड से बच सके मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन तुम मेरे महमान हो, इसलिए तुम मुझे खा जाओ इतना कहकर कबूतर ने उसी आग में चलांग लगा दी कबूतर मर गया, और शिकारी ने उसे खाकर अपनी भूक भी मिटा ली मगर उसे खाने के बाद शिकारी को बहुत पश्टावा हुआ मैं इतना स्वार्थी कैसे हो सकता हूँ, जिसने मेरी जान बचाई मैंने उसी को खा लिया शिकारी अपने कीये पर बहुत पश्टाने लगा इस बात से दुखी होकर शिकारी ने मादा कबूतर को पिंज्रे से रहा कर दिया और आगे से कभे किसी पक्षी को ना पकड़ने की कसम ली आलसी गधा एक नमक का व्यापारी गाउं में रहता था वहें नमक की बोरियां शेह जाकर बेचता था उसके पास एक गधा भी था जो बहुत आलसी था व्यापारी अपने गधे का बहुत ध्यान रखता था उसे अच्छा खाना भी देता और बहुत प्यार भी करता गधा बहुत ही आराम परस था एक दिन जब व्यापारी नमक की बोरियां लेकर शेह जा रहा था तभी रास्ते में एक नदी आई व्यापारी अपने गधे के साथ नदी पार करने लगा तभी अचानक गधे का पैर एक पत्थर से टकराया और वह पानी में गिर पड़ा बोरियों का सारा नमक भी पानी में गिर गया और खिल गया अरे मेरी पोरियों इतनी हलकी कैसे हो गई अरे ये क्या सारा नमक बरबाद हो गया अब तो शहर जाने का कोई फायदा नहीं अब गाउं ही वापिस चलते हैं चलो भाई गधे अरे वाह आज का दिन तो बहुत अच्छा है आज तो काम से भी छुट्टी और पोरियों का भी भार कम अगले दिन जब दोबारा व्यापारी बोरियां गधे पर लादकर शहर की तरफ चला तब गधे को काम से बचने का एक उपाय सुझा क्यों न आज जान पूछ कर गेर जाओं काम से भी बच जाओंगा ऐसा ही कुछ दिन चलता रहा अब व्यापारी को भी गधे पर शक होने लगा क्योंकि उसकी बहुत सी बोरियां पानी में गुलकर बरबाद हो चुकी थी व्यापारी का बहुत जादा नुकसान हो चुका था तब ही व्यापारी ने एक तरकीब निकाली इस बार व्यापारी ने नमक की जगह बोरियों में हुरूई भर दी इस बार जैसे ही गधा पानी में गिरा तो बोरियां और भारी हो गई यह देख गधा परिशान हो गया अरे अरे आज ये क्या हुआ बोरिया इतनी भारी कैसे हो गई लगता है सेड़ जी को मुझ पर शक हो गया है बहुत दिनों से तुम मुझे बेवकूब ना रहे थे आज के बाद ऐसी गलती मत करना समझे समझ गया सेड़ जी समझ गया एक गाओं में रामू नाम का एक सपेरा रहता था वह बहुत ही महनती, समझदार और दयालू था वह अपने द्वारा पकड़े गए सापों के साथ बहुत ही अच्छा विवहार किया करता था वह उन्हें जल्दी ही जंगल में छोड़ भी दिया करता था एक तिन जब वो एक बहुत बड़े सांप को जंगल में छोड़ने जा रहा था तब ही दूसरे सपेरे ने उससे कहा रामू तुम यह सांप मुझे बेज दो मैं भी इसका खेल दिखा कर पैसे कमा लूँगा नहीं कमरू मैं अब इस सांप को जंगल में छोड़ने जा रहा हूँ अगर हम इसे ज्यादा जिन अपने पास कैद रखेंगे तो यह मर जाएगा ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी और वो वहाँ से चला जाता है यह सुनकर रामू की पतनी उससे कहती है अजी ऐसे कैसे घर चलाओगे अच्छे खासे दाम मिल रहे थे सांप के क्यों नहीं बेचा कमरू को नहीं भागवान तुम जानती हो ना कि मैं सांपों को अधिक दिनों तक अपने पास या किसी और के पास नहीं रहने दे सकता अरे सांप ही तो है खुले में रहकर किसी को काट लेगा घर में राशन तो वैसे ही खत्म है पर तुम्हें क्या तुम भी क्यों नहीं चले जाते जंगल वहीं जाकर रहो सांपों के साथ पतनी भी रामू को गुसे में छोड़ कर चली जाती है एक दन जब रामू कुछ सांपों को जंगल में छोड़ कर आ रहा था तभी उसने गाउ में एक घर के बाहर फीड को इकठा देखा वहां कुछ लोगों के हाथ में डंडे थे और वो चिला रहे थे मारो मारो इन सांपों को मारो यह सुनते ही रामू वहां गया उसने देखा कि एक घर के कोने में दो सांप थे जिन्हें लोग मार रहे थे वहां पोहँचते ही रामू ने कहा अरे भाई इन बे जुबान बेकूसर सांपों को क्यों मार रहे हो अरे इन्हें मारे नहीं तो क्या खुद मर जाएं अरे मैं तो बाल बाल बच्ची हूँ भाईया मुझे तो काठ ही लेते अभी तुम लोग रुको मैं इन्हें पकड़कर जंगल में छोड़ देता हूँ रामू के ऐसा कहते ही सभी लोग वहां से हट गए और रामू ने उन सांपो को पकड़कर जंगल में छोड़ दिया सांपो को छोड़कर रामू जैसे ही अपने घर आता है अचानक देखता है कि दोनो नाग और नागिन उसके घर पर बैठे हुए उन्हें वहां देखकर वह चौक जाता है और सोचने रखता है कि ये कैसे हो सकता है कि वो तो अभी जंगल उन्हें छोड़ कर आया था तब ही नागिन कहती है हम दोनो इच्छाधारी नाग नागिन है तुमने हमारी जान बचा कर बहुत बड़ा ऐसान किया है हम पर हम तुम्हारा धन्यवात करते हैं उन्होंने रामु को सोने के अंडे दिये और कहा रामु ये अंडे कभी खत नहीं होंगे अब तुम्हारा घर हमेशा पैसों से हारा भरा रहेगा यही हमारा आशिरवात है और ऐसा कहते ही इच्छाधारी नाग और नागिन वहां से गायब हो गए अगले ही दिन रामु की पतनी भी वापस आ गई और रामु से माफी माँगने लगी तुम ठीक ही कहते हो जी हमें इन बेजुमान सापों पर दया करनी चाहिए अब रामु सापों के सोने के अंडे बेच कर हमेशा खुशाल रहने लगा आल सी राजा शेर एक दिन जंगल में जोर जोर से पेड काटने की आवाज हुई खरगोश ने देखा कि एक आत्मी पेड़ों को काट रहा है खरगोश ने जाकर यह बात शेर राजा को बताई राजा जी राजा जी जंगल में एक आत्मी खुशाया है जो हमारे पेड काट कर अपने साथ ले जा रहा है हमें कुछ करना होगा शेर बहुत ही आलसी था इस बात का उस पर कोई असर नहीं हुआ एक आदमी कितने पेड ले जाएगा ले जाने दो जंगल में हमें पेडों की क्या कमी शेर आराम से फिर सो गया अगले दिन फिर खरगोश ने उसी आदमी को दूसरा पेड काटते देखा अरे यह क्या यह तो और पेड काट रहा है खरगोश शेर से बोला महराज, महराज ऐसा ही चलता रहा तो जंगल के पेड नश्ट हो सकते हैं वही आदमी आज फिर एक पेड काट रहा है तुम फिर यहां आ गए एक आदमी इस जंगल का कुछ नहीं बिगार सकता तुम यहां से जाओ और मुझे सोने दो यह मेरे आराम का वक्त है जब हर रोज वही आदमी आता और पेड काट कर ले जाता तब बेचारे घरगोश को बहुत चिंता होती राजा के पास ताकत तो है पर दिमाग नहीं मुझे ही कुछ करना होगा अगले दिन घरगोश ने एक तरकीब लगाई और उससे शेर के पास जाकर बोला अब तो आपकी कोई आवज शक्ता नहीं ने राजा जो आने वाले हैं क्या कहा ने राजा मैं इस जंगल का राजा हूँ और कोई नहीं तो मैं ऐसा क्यों कह रहे हो क्या आप बोलू क्या बताओ आपसे राजा जी शायद लगता है आपको पता नहीं वही आदमी जो रोज पेड काटता था अब निडर हो चुका है कल ही उसने मुझसे कहा कि अब वो ही जंगल का राजा है उसे लगता है कि इस जंगल में कोई शेर राजा नहीं है अगर होता तो क्या वो इतने पेड काट पाता उसकी ये हिम्मत चलो अब ही उसे सबक सिखाता हूँ चतुर खरगोश की यह चाल काम आई और शेर दहार्टने हुए उस आदमी तक पहुँच गया बेचारा आदमी पेड काटना छोड दूम दबा कर फाग गया और कभी जंगल में वापस नहीं आया खरगोश ने अपनी चतुराई से जंगल के सभी पेडों को बचा लिया